दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं Angel One में आप डिलीवरी के लिए Margin कैसे ले सकते हैं और उसके क्या-क्या रूल्स हैं, किस तरीके से आपको उसका इंटरेस्ट लगता है, ये सारे डिस्कशन आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं Angel One के ऐप के ऊपर। अब नॉर्मल जो आप इंट्राडे में शेयर्स बाय करते हो या फिर सेल करते हो उसमें आपको Margin तो मिल ही जाता है। मतलब अगर इंट्राडे में कोई Position आप लेना चाहते हो और आपके पास दस हज़ार रुपये कैश है तो उसके लिए अगर Angel One आपको फाइव एक्स का Margin देता है तो आप पचास हज़ार रुपये तक का ट्रेड ले सकते हो। मतलब आपके पास कैश दस हज़ार है लेकिन Angel One आपको फाइव एक्स का Margin दे रहा है, मतलब आप पचास हज़ार रुपये तक के शेयर्स उसमें बाय कर सकते हो या फिर सेल कर सकते हो। लेकिन ये सिर्फ इंट्राडे के लिए है। मतलब आप कोई भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो, ज़ीरोधा यूज़ करते हो, पेटीएम मनी यूज़ करते हो, अपस्टॉक यूज़ करते हो, तो इंट्राडे के लिए Margin देना, लेवरेज देना तो हर एक का काम है। वो हर, अ, हर प्लेटफॉर्म वाले करते हैं, हर लोग करते हैं कि इंट्राडे में कुछ ना कुछ Margin आपको मिल जाता है, तो उससे आप ज़्यादा क्वांटिटी बाय कर सकते हो या फिर सेल भी कर सकते हो। लेकिन Angel One में ऐसा क्या डिफरेंस है? Angel One आपको डिलीवरी के लिए भी एक्स्ट्रा लीवरेज या फिर एक्स्ट्रा Margin दे देता है। अब ये किस तरीके से देता है और आपको कितना इंटरेस्ट इसके ऊपर देना पड़ता है, इसके ऊपर बात करते हैं। मान लो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ये शेयर है, मुझे बाय करना है, तो बाय करेंगे हम, बाय के ऊपर जाएंगे और अवेलेबल Margin मेरे पास अभी दिखा रहा है seven hundred and eighty five rupees. तो सात सौ पचासी रुपये का मुझे यहाँ पे, अ, मेरे पास अभी अवेलेबल Margin है। तो हमें क्या करना है, ये जो Margin सिलेक्टेड है प्रोडक्ट टाइप में उसको ऊपर सिलेक्ट करना है। जैसे इसके ऊपर हम सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे एक आपको बॉक्स दिखाई देता है जिसमें लिखा है कि buy up to four time quantity with zero interest charge for the first thirty days. मतलब पहले तीस दिन के लिए आपको ज़ीरो इंटरेस्ट रेट पे फोर टाइम्स क्वांटिटी आप बाय कर सकते हो। मतलब अगर यहाँ पे मैं Margin सिलेक्ट करता हूँ और, अ, एक स्टॉक बाय करने के लिए मुझे एक सौ चौबीस रुपये लगेंगे, तो मैं यहाँ पे कितने स्टॉक बाय कर सकूँगा, सात सौ पचासी रुपये है मेरे पास। तो मैं यहाँ पे अगर मुझे आठ स्टॉक बाय करने, सात छः स्टॉक बाय करने हैं तो सात सौ छियालीस रुपये में मैं ये छः स्टॉक बाय कर सकता हूँ, जिसके लिए मुझे इंटरेस्ट जो देना होगा इनको वो तीस दिन के लिए कुछ भी नहीं देना है। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल में देखते हैं। नो मोर में आपको जाना है और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इनके इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं, जो भी इनका नॉलेज, इनके डिटेल्स है वो यहाँ पे दिए हुए हैं। फर्स्ट ये क्या लिखते हैं, if you wish you had some more funds to trade with our margin trading facility for you. इनका वीडियो भी है, ये वीडियो भी आप देख सकते हैं। मैं जो एक्सप्लेन करना हूँ उसके बाद आपको वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। सीधा हम दूसरे पेज पे जाते हैं, यहाँ पे इनके पूरे डिटेल्स दिए हुए हैं। Up to four X limit to extend your investment horizon. अब इसका मतलब क्या है, आ, आपके पास दस हज़ार रुपये का कैश पड़ा है तो ये आपको फोर टाइम ज़्यादा का मार्जिन यहाँ पे अवेलेबल करके देंगे। मतलब आपको ये तीस हज़ार रुपये का लोन देंगे और प्लस आपके दस हज़ार रुपये, ऐसे मिला के आप चालीस हज़ार रुपये तक का ट्रेड मार्जिन का यूज़ करके कर सकते हो। लेकिन ये जो आपको तीस हज़ार रुपये लोन दे रहे हैं, ये शॉर्ट टर्म लोन होता है, इसके ऊपर ये चार्ज कितना करेंगे interest, zero point zero forty nine percent per day. मतलब आप तीस हज़ार रुपये इनसे लोन ले रहे हो, उसके ऊपर आप हर दिन के zero point zero four nine percent का आप उनको इंटरेस्ट दे रहे हो। तो first enjoy interest free for first two days, मतलब पहले दो दिन के लिए इनका कोई इंटरेस्ट आपको नहीं लगेगा। अगर दो दिन में आपका टारगेट आ जाता है तो आप यहाँ से निकल सकते हो, आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेंगे, आपको सिर्फ ब्रोकरेज यहाँ पे देना होगा। लेकिन हमने तो यहाँ पे देखा था, थोड़ा सा पीछे जाने के बाद, तो यहाँ पे लिखा था कि buy up to four time quantity with zero interest charges for the first three days. अब यहाँ पे थर्टी डेज, थर्टी डेज दिखा रहा है, वहाँ पे दो दिन दिखा रहा है। तो ये यहाँ पे इनका थोड़ा सा मार्केटिंग स्ट्रैटेजी मुझे लग रहा है। तो एक्चुअल में आपको दो दिन के लिए कोई मार्जिन या इंटरेस्ट नहीं लगता और उसके बाद से आपको थोड़ा थोड़ा मार्जिन यहाँ पे इंटरेस्ट रेट लगना शुरू हो जाता है। अब इसका कैलकुलेशन किस तरीके से होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं। मान लीजिए आपके पास पच्चीस हज़ार रुपये का बैलेंस है, कैश आपके पास पच्चीस हज़ार रुपये का पड़ा है, आपको फोर एक्स का मार्जिन मिलेगा, मतलब आपको एक लाख रुपए तक का ट्रेड यहाँ पे लेने की फैसिलिटी मिल सकती है। मतलब आप एक लाख रुपए आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे उनकी तरफ से, तो आपका टोटल कैपिटल मार्जिन कितना हो गया, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये। आपने इनसे लोन कितना लिया, एक लाख रुपए, और इस एक लाख रुपए के ऊपर zero point zero forty nine percent per day के हिसाब से आपको चार्ज देना पड़ेगा, इंटरेस्ट देना पड़ेगा। वो कितना निकल के आता है, पचास रुपये पर डे का निकल के आता है। मतलब अगर आपने किसी स्टॉक में, मान लीजिए स्टेट बैंक में मैंने पोजीशन बना ली है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, एक लाख रुपये इनसे लोन लेके, तो मुझे उसके ऊपर पचास रुपये पर डे का इंटरेस्ट देना होगा। और जब भी आप पोजीशन एग्जिट करोगे, मान लो आपने दस दिन के लिए वो पोजीशन होल्ड की है और दस दिन के बाद आपको उस पर्टिकुलर स्टॉक में पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ पे प्रॉफिट हम लिखेंगे पाँच हज़ार रुपये। टेन डेज़ के लिए हमने यहाँ पे होल्ड किया है और इंटरेस्ट रेट पर डे पचास रुपये के हिसाब से, तो पचास रुपये के हिसाब से टेन डेज़ का हमारा जो इंटरेस्ट हो गया वो हो गया पाँच सौ रुपये। तो आपका जब प्रॉफिट बुक होगा, आप जब स्टॉक सेल करोगे और प्रॉफिट बुकिंग करोगे तो आपका ब्रोकरेज तो कट होगा, प्लस आपके ये जो पाँच सौ रुपये इंटरेस्ट है वो भी कट हो जाएंगे और बाकी का जो प्रॉफिट है और आपके पैसे हैं वो आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो इस तरीके से इनका ये कैलकुलेशन होता है। तो बहुत कम मार्जिन है, इसके चक्कर में गलत सलत पोजीशंस मत ले लेना, क्योंकि इंटरेस्ट रेट आपको यहाँ पे देना पड़ता है। फ्री में कोई कुछ नहीं दे रहा है आपको, हर दिन का पचास रुपये इंटरेस्ट आपसे ये ले रहे हैं। जब आप पोजीशन एग्जिट करते हो तो आपको ये पैसे देने हैं। अब यहाँ पे हमने देखा कि प्रॉफिट में अगर हम आते हैं तो हमें पैसे देने में कोई दिक्कत नहीं आती, प्रॉफिट में से पाँच सौ रुपये कट हो जाते हैं। मान लो यहाँ पे दस दिन के लिए हम ट्रेड होल्ड करते हैं और हमें पाँच हज़ार रुपये का नुकसान होता है और हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, तो हमें क्या करना होगा, जो भी पचास रुपये दिन का इंटरेस्ट है उसके हिसाब से पाँच सौ रुपये हमें एक्स्ट्रा देने होंगे। मतलब हम पाँच हज़ार के यहाँ पे लॉस पहले ही सहन कर रहे हैं, उसके ऊपर हमारा ब्रोकरेज जाएगा जितना भी होगा, जो भी कैलकुलेट करके आएगा, जितनी क्वांटिटी होगी उसके हिसाब से, उसके ऊपर पाँच सौ रुपये और आपको देने पड़ेंगे क्योंकि आपने लॉस किया है और इंटरेस्ट तो आपको चुकाना ही है। तो प्रॉफिट में आते हो तो ही ये मार्जिन ट्रेडिंग आपके लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है। लॉस में आते हो तो आपको इंटरेस्ट खुद के जेब से पे करना होता है, तो ये थोड़ा सा रिस्की मामला हो सकता है। इसीलिए विदाउट एनालिसिस और विदाउट प्रॉपर नॉलेज के आप ये मत यूज़ कीजिएगा, ऐसा हमारा सजेशन है। बाकी ये पैसा आपका है, डिसीजन आपका है, आप कुछ भी डिसीजन ले सकते हैं, हमारा काम है सजेशन देना। तो इस तरीके से ये मार्जिन आपको मिल जाता है, लेकिन आपको इसके ऊपर इंटरेस्ट भी देना पड़ता है। तो दैट्स इट फॉर नाउ दोस्तों, ये था मार्जिन के बारे में थोड़ा सा जानकारी जो कि Angel One के एप्लीकेशन में आपको मिल जाता है। आई होप आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि क्या होता है मार्जिन और किस तरीके से आपको इंटरेस्ट लगता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।